प्यारे बच्चों, हम लोग इस वीडियो में Chemistry के 10 vvi subjective question को देखेंगे और आप लोग को जो ये Subjective Question है रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप लोग को जो यह pdf है वह सुरक्षा से बहुत बढ़िया से अरेंज करके आप लोगों को ऐप पर डाल दिया जाएगा। तो आप लोग जो, जो भी न्यू स्टूडेंट है ऐप को इंस्टॉल नहीं किए होंगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है ऐप का, आप लोग जाके वहाँ से ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ से आप लोग ये सारे pdf को आप लोग ले सकते हैं। तो आज हम लोग 10 vvi subjective question को डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही अच्छा होगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ध्यान से एक एक सवाल को समझिएगा। पहला सवाल जो है बाबू, यह सवाल इसलिए लिए हैं कि आपके एग्जाम में एगो दोस्त से सवाल अबे करता है, ठीक है ना। तो जो इसमें से दसों सवाल लिए हैं वह समझिए कि आपके एग्जाम के लिए अति अति महत्वपूर्ण है। तो आप चाहेंगे तो वीडियो रोक रोक के आप लोग नोट्स भी कर सकते हैं। यदि नोट्स करने का मन नहीं है, समय बहुत कम है, तो आप लोग आराम से जाके pdf ले सकते हैं। दोनों तरीका आप लोग के लिए उपलब्ध है, या तो वीडियो रोक रोक के लिख लीजिए या तो आप जाके ऐप से pdf ले लीजिए। दोनों तरीका आप लोग के लिए हम ले आते हैं, ठीक है ना। तो चलिए बाबू, यहाँ से हम क्वेश्चन नंबर वन को डिस्कस करते हैं और ध्यान से समझिएगा, ये सारे सवाल आपके एग्जाम के लिए बहुत स्पेशल है। तो देखिएगा बहुत ध्यान से, पहला सवाल है हम लोग का कि ध्यान से बाबू आप लोग देखना है कि शॉटकी, ठीक है ना, शॉटकी दोष क्या है आपके एग्जाम में बाबू, ठीक है ना। आपके एग्जाम में कंफर्म याद रखिएगा कि एगो दोष से सवाल अबे करेगा, ठीक है ना, चाहे कुछ वो हो जाए, आपके एग्जाम में एगो दोष से सवाल रहना तय है, एकदम फिक्स है, ठीक है ना। तो इसीलिए ध्यान से आप लोग शॉटकी डिफेक्ट को आराम से आप लोग समझेंगे। देखिए क्या है कि कुछ आयन अपना निश्चित स्थान छोड़कर क्रिस्टल जालक से बाहर निकल जाते हैं, जिससे जालक में रिक्तिका रह जाती है, जिसे छिद्र कहते हैं और इसे शॉटकी दोष कहते हैं। क्रिस्ट-, क्रिस्टल जालक को छोड़ने वाले धनायन और ऋणायनों की संख्या समान रहती है, इसीलिए क्रिस्टल की विद्युत उदासीनता बनी रहती है। देखिए क्रिस्टल क्या होता है, सामान्य रूप से उदासीन रहता है, ठीक है ना। कोई भी जो वस्तु होता है बाबू देखिए सामान्य अवस्था से उदासीन होता है, ठीक है ना। तो कोई भी वस्तु सामान्य संख्या में उदासीन है तो इसका मतलब क्या है कि मान लीजिए कि ये हम लोग का कोई बॉडी है, यह बॉडी सामान्य अवस्था में जब तक एक हम छेड़खानी नहीं करेंगे, ठीक है ना, तब तक यह भड़केगा नहीं, ठीक है ना। तो सामान्य अवस्था में का रही, उदासीन अवस्था में रही। कहे का मतलब बाबू ई बा कि एकरा में जितना प्लस वाला रही उतने हमनी के माइनस वाला रही, बुझा गइल। जितना हमनी के प्लस वाला रही उतने माइनस वाला रही, तो सब जोड़ जाड़ के क्या हो जाए, जीरो हो जाए। तो सब जोड़ जाड़ के जीरो हो गया, इसी को बोलते हैं उदासीन, ठीक है ना।
तो कोई भी क्रिस्टल जो होता है सामान्य संख्या में उदासीन होता है। अब देखिए शॉटकी दोष कब उत्पन्न होता है कि जब एकरा में से प्लसो निकल जाए और माइनसो निकल जाए, मतलब सामान्य संख्या में धन आवेश निकलेगा, सामान्य संख्या में ऋण आवेश निकलेगा। अब समान संख्या मान लीजिए कि ई वाला प्लस निकल के बेचारा एहिजा घूमने आ गया, संगे संगे एक माइनस वो यहाँ आ गया, ठीक है ना। अब मान लीजिए प्लस निकल के चला गया तो माइनसवा क्या करे, कहेगा कि भाई हमू चल रहे हैं तोरे साथे, ठीक है ना, जिंदगी संगे बिताएंगे, तो माइनस वो वाला निकल जाएगा बाहरी। तो यहाँ क्या होगा बाबू, यहाँ खाली स्थान बच जाएगा, हो जाएगा ना। ध्यान से आप लोग देखिएगा कि जब मान लीजिए क्रिस्टल से बेचारा ये सब, ठीक है ना, ये चल जाएगा बाहर और ये भी बाहर चल जाएगी, तो यहाँ क्या होगा, यहाँ हमने के स्थान खाली रह गया। जब ये स्थान खाली रह गया तो यहाँ पर एक छिद्र बन जाएगा, ठीक है ना, एक होल बन जाएगा। तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, शॉटकी दोष कहते हैं। याद हो गया। शॉटकी दोष में क्या होता है कि एगो क्रिस्टल में धनायन और ऋणायन की संख्या समान संख्या में बेचारे बहरी चल जाते हैं, ठीक है ना, जंगल में चल जाते हैं। तो संगे संगे प्लस वाला भी जाता है और संगे संगे उसकी माइनस वाला भी जाती है। तो यहाँ पर खाली स्थान बन जाएगा, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, शॉटकी दोष कहते हैं। याद हो गया ना। तो आप लोग को शॉटकी दोष रट्टा नहीं मारना है, जो हम लोग आप लोग समझाते हैं बस एक के आप लोग को समझ आना है। तो शॉटकी दोष आप लोग समझ गए कि मान लीजिए कि यहाँ से बहरी निकलेगा तो मान लीजिए कि आप ही लोग जहाँ पढ़ते हैं, आप लोग उठ के बाहर जाते हैं तो वो स्थान खाली हो जाता है, वो स्थान खाली हो जाता है तो वहाँ रिक्तिका हो जाता है, ओकरे को शॉटकी दोष कहते हैं। सिंपल सा बात है बाबू, ठीक है ना। आगे चलते हैं, अगला सवाल। चलिए, ये इंग्लिश मीडियम में ध्यान से आप लोग पढ़ेंगे कि what is a Schottky defect. देखिए, some ions leave their fix position, ठीक है ना, यानी जो सम आयंस होते हैं वह क्या करते हैं, लीव कर जाते हैं, निकल जाते हैं। कहाँ से, अपने फिक्स्ड पोजीशन से, अपने निश्चित स्थान से बेचारे पलायन कर जाते हैं, निकल जाते हैं। Move out of the crystal lattice, मतलब कि ये नहीं ना कि ओकरा में से निकलेगा क्रिस्टलवे में रहेगा, नहीं, साफा क्रिस्टलवे से बाहर ही निकल जाएगा, समझ गए ना, साफा क्रिस्टलवे से बाहर ही निकल जाएगा। अब देखिए बाहर ही निकल गया तो लिविंग ऑफ वैकेंसी, मतलब एगो वैकेंसी बन जाएगा, एगो स्थान खाली हो जाएगा इन the lattice, मतलब उस क्रिस्टल में। तो which is the called, called a hole, उसे क्या कहते हैं, एक छिद्र कहते हैं। और जो ये छिद्र बनता है ओकरे क्या कहते हैं, शॉटकी डिफेक्ट कहते हैं। एकदम सिंपल लल्लन टॉप परिभाषा आप लोग लिख के लाते हैं। देखिए आगे क्या है कि the number of cations and anions leaving the crystal lattice remains the same, मतलब जो कैटायंस और ठीक है ना आयंस रहते हैं, मतलब धनायन और जो ऋणायन होते हैं वह समान संख्या में बाहरी निकलते हैं, यानी वह जाएगा तो उसके साथ उसकी प्रेमिका भी संगे संगे निकल जाएगी, साफा खाली हो जाएगा, ठीक है ना, यानी जिंदगी संगे इसे बिताएगा, प्लस वाला भी जाएगा माइनस वाला जाएगा संगे संगे। ये हो गया, कहाँ पर थे, हाँ यहाँ पर। तो सो the electrical.
Neutrality of the crystal is maintain. अब बताइए, तो बताइए समान संख्या में धनो आवेश निकलेगा, समान संख्या में ऋणो आवेश निकलेगा, तो क्रिस्टल तो उदासीन न रहेगा, न्यूट्रल ही न रहेगा। तो एकदम वही सेम टू सेम बात आप लोग को यहाँ लिखा हुआ है। आगे चलते हैं बाबू, अगला सवाल आप लोग देखेंगे। ये सवाल जानते हैं क्या है? ये सवाल बहुत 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 ज़्यादा स्पेशल है, क्योंकि यह सवाल आपके एग्जाम में छपने वाला है, पहले ही बता देते हैं। तो आप लोग एक लिख भी सकते हैं और आप लोग pdf से भी रिवाइज कर सकते हैं, ठीक है ना, जैसी आपकी इच्छा बाबू, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर दो क्या है कि निम्नलिखित, अच्छा निम्नलिखित में, ठीक है ना, निम्नलिखित में परिवर्तन कैसे संपन्न किया जाता है। यानी हम लोग क्लोरोएथेन से ब्यूटेन बनाना है, और ऐसे सवाल एग्जाम में देखे होंगे कि भर भर के दबा दबा के एग्जाम वाला पूछता है आप लोगों से कि क्लोरोएथेन से ब्यूटेन कैसे बनाएंगे, होकरा से ये कैसे बनाएंगे, ठीक है ना, दाल मतलब कि चावल से पुलाव कैसे बनाएंगे, तो धनिया से चटनी कैसे बनाएंगे, ये सब तो सवाल पूछता है एग्जाम में। तो हमनी से पूछा है क्लोरोएथेन से ब्यूटेन कैसे बनाएंगे, बताइए। अब हम लोग से ये पूछा है क्लोरोएथेन से क्या करना है, ब्यूटेन बनाना है, कैसे बनाना है, ध्यान से देखिए कैसे बनेगा। कि क्लोरोइथेन को सरल वुर्ज मतलब कि वुर्ज रिएक्शन, ठीक है ना, मतलब ये एक रिएक्शन होता है, आप लोग इसको याद रखेंगे, वुर्ज रिएक्शन, ठीक है ना, द्वारा ब्यूटेन में परिवर्तित किया जाता है। मतलब कि याद रखिए क्लोरोएथेन से ब्यूटेन बनाना है ना, तो हम लोग वुर्ज रिएक्शन का क्या करते हैं, हम लोग यूज करते हैं, जो एक युग्मन प्रतिक्रिया है जिसमें हेलो एल्केन के दो मोल निर्जल ईथर, ठीक है ना, निर्जल ईथर, निर्जल मतलब क्या होता है, शुष्क होता है, तो शुष्क ईथर की उपस्थिति में सोडियम के दो मोल, ठीक है ना, के साथ उच्च क्रम के एन अल्केन देने के लिए प्रतिक्रिया करते हैं। और साफ साफ यह कहने का मतलब है ना कि हमको क्लोरोएथेन से ब्यूटेन बनाना है, तो क्लोरोएथेन को, ठीक है ना, शुष्क ईथर के साथ क्या करना पड़ेगा, हमनी के लगाना पड़ेगा, आग लगाना पड़ेगा, तबे हमनी के क्या होगा, ये हमनी के बनेगा ब्यूटेन। और जो ये सारा रिएक्शन होता है ये हमनी के वुर्ट्ज रिएक्शन यानी वुर्ज रिएक्शन में क्या होता है, हम लोग का आता है। अब यहाँ से आप लोगों को हम दिखाते हैं कि यहाँ से कैसे आप लोगों को यहाँ से समझना है, ठीक है ना। अब आइए नीचे देखिए, यहाँ आप लोग के लिए रिएक्शन लिख दिए हैं, देखिए यहाँ आप लोग का रिएक्शन है, देखिए यहाँ लिख दिए हैं रिएक्शन, और यहाँ पर आप लोग क्लोरोएथेन लिख दिए ना, ये हमनी के देखिए क्लोरोएथेन है ये वाला, ठीक है ना, ये क्या है, ये हमनी क्लोरोएथेन है, और ये हम लोग सोडियम के दो गो मोल है, ठीक है ना, यानी क्लोरोएथेन को सोडियम के दो गो मोल के साथ और शुष्क ईथर के साथ हम लोग आग लगा देंगे तो हमनी के आराम से ब्यूटेन मिल जाएगा और साथ में सोडियम क्लोराइडो मिल जाएगा, NaCl भी मिल जाएगा। बट इसकी चर्चा नहीं है, हमनी के ब्यूटेन निकालना था, ठीक है ना।
क्या करना था, हमनी के ब्यूटेन निकालना था। तो हम लोग क्या करेंगे, क्लोरोएथेन के साथ सोडियम के दो गो मोल लेंगे और इसको शुष्क ईथर के साथ क्या करेंगे, हम लोग रिएक्शन करा देंगे तो हमनी के ब्यूटेन मिल जाएगा। और ब्यूटेन में देखिए क्या होता है, एकरा में सी कै गो है, एक गो, दो गो, तीन गो, चार गो, यानी सी फोर हो जाएगा। एच कै गो है, तीन, दो पाँच, दो सात, तीन दस, तो यहाँ हो जाएगा एच दस। तो सी फोर एच दस भी आप लोग लिख सकते हैं डायरेक्ट, कोई दिक्कत नहीं है, समझ गए ना। लेकिन तो लोग इतना लंबा ना लिख के तो लोग सी फोर एच टेन भी तो लोग लिख सकेला जा आराम से, क्या कि पूरा मिला के ही सी फोर एच टेन हमनी के बनेगा। लास्ट में यहाँ से देखिए, यहाँ से एगो एन ए निकलेगा, ठीक है ना, यहाँ एगो एन ए तो निकलेगा बट बहरी दो लगा दिए हैं क्योंकि दो यहाँ भी लिए हैं, लिए हैं ना। देखिए यहाँ पर दो लिए हैं तो दो लगा दिए हैं, दो गो एन ए और सी एल, देखिए सी एल में भी यहाँ दो गो लगा दिए हैं तो दो गो एन ए, देखिए एन ए दो गो और सी एल दो गो, तो इक्वेशन क्या है, बैलेंस हो गया, ठीक है ना। तो हमने के इक्वेशन भी बैलेंस करना है, तो इसीलिए सब कुछ आप लोग को यहाँ पर दे दिया गया है, ठीक है ना। तो ये आप लोग को शुष्क ईथर के साथ क्या किए हैं, गर्म करने पर सोडियम को दो गो मोल के साथ गर्म करेंगे तो हमने के ब्यूटेन मिल जाएगा। तो ये आप लोग समझ गए बाबू, समझ गए ना। चलिए आगे चलते हैं, चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए फास्फोरिक, ठीक है ना, आप लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री, और क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए बाबू इतना फास्फोरिक एसिड है, ठीक है ना, H three P O four, ठीक है ना, इसको हम लोग फास्फोरिस, फास्फोरिक एसिड बोलते हैं, समझ गए ना। इसको हम लोग क्या बोलते हैं बाबू, तो इसको हमनी के फास्फोरिक एसिड बोलते हैं। अब एग्जाम में आप लोगों से ये तो जरूर पूछते, पूछ, पूछबे करता है कि क्लोरोएथेन से ब्यूटेन कैसे बनाएंगे, ये सब सवाल तो नॉर्मली बात है, एकदम अबे करता है, ठीक है ना। लेकिन आप लोगों से संरचना भी पूछता है कि आप लोग एक तनी संरचना बता दीजिए कि संरचना कैसे होगा, ठीक है ना। तो संरचना वाले सवाल भी आपके एग्जाम के लिए गारंटीड सवाल है, तो आप लोग कैसे एक करेंगे, ठीक है ना बाबू। चलिए अब आप लोग के लिए देखिए हम ये फिगर ला दिए हैं, ठीक है ना, ताकि आप लोग फिगर से आराम से समझ सकते हैं। देखिए एकदम फिगर हम जूम कर दिए हैं, आप लोग कोई भी दिक्कत नहीं है। देखिए हमनी के क्या था, हमनी के जो उधर था हम लोग का एच थ्री था और पी ओ फोर था, यही था ना, मतलब एच तीन गो चाहिए और हाइड्रोजन का जो संयोजक बंध होता है ना, जो बॉन्ड होता है वो एगो से, एगो से ऐड होना चाहिए। देखिए यहाँ हाइड्रोजन हमनी के एगो से ऐड हुआ है, आप लोग देखते रहेंगे बाबू। यहाँ आप लोग देखेंगे कि हाइड्रोजन एगो से ऐड हुआ है। देखिए हाइड्रोजन एगो रस्सी से बंधाना चाहिए और ऑक्सीजन दो गो रस्सी से बंधाना चाहिए, मतलब देखिए ये सब का बॉन्ड होता है, बंधन होता है, समझ गए ना। यानी जैसे कहने का मतलब है कि जैसा जानवर वैसा का पागा है, वैसा आप लोग सुने हैं ना। तो हाइड्रोजन बहुत कमज़ोर है तो एक एक एक, एक, एक ही रस्सी में बांध दे के काम चल जाएगा। ऑक्सीजन थोड़ा सा बरियार होता है, दो गो पागा का जरूरत होता है, ओकर यार इतना याद रखिएगा। तो यहाँ देखिए हाइड्रोजन हमने के एगो पागा से जुड़ गया, यहाँ हाइड्रोजन एगो पागा से यहाँ जुड़ गया, वैसे ही देखिए यहाँ हाइड्रोजन एगो बॉन्ड से जुड़ गया। अब ऑक्सीजन के लिए क्या गो चाहिए, दो गो चाहिए, तो यहाँ ऑक्सीजन दो गो से जुड़ गया, जुड़ गया ना। और यहाँ ऑक्सीजन देखिए, यहाँ ऑक्सीजन का एगो आ इधर एगो, तो ऑक्सीजन का दो गो हो गया। यहाँ देखिए ऑक्सीजन का ये एगो और ये दो गो हो गया। यहाँ ऑक्सीजन का ये वाला एगो और यहाँ दो गो। आप फास्फोरस का गिन लीजिए, दो तीन चार पाँच, फास्फोरस के लिए पाँच गो चाहिए, ठीक है ना। तो अब देखिए हम लोग क्या लिखे हैं, H three P O four, तो एच कै गो है, तीन गो। तो देखिए यहाँ पर एच एगो आ एगो यहाँ पे दो गो, एक यहाँ पे तीन गो, तो एच तो तीन गो हो गया ना। पी एगो है तो पी एगो हम यहाँ पर ले लिए हैं। अब ओ म, ओ मतलब क्या, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का गो है, चार गो है, तो काउंट करिए, यहाँ पर एगो एगो एगो, यहाँ पे दो गो, एगो यहाँ पे तीन गो और एगो यहाँ पे चार गो हो गया। तो आप लोग ये संरचना बाबू याद रखेंगे, आपके एग्जाम के लिए बहुत बहुत ज़्यादा स्पेशल है। H three P O four की संरचना यानी फास्फोरिक <coughs> फास्फोरिक एसिड, समझ गए ना। इसका नाम क्या है, H three P O four का नाम क्या है, फास्फोरिक एसिड। तो फास्फोरिक एसिड का संरचना आपके एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण है। आप लोग प्लीज वीडियो रोक के बाबू इसको क्या कर लेंगे, अपने कॉपी में लिख लेंगे और इसको आप लोग डेली खाली देखना है, आप लोग आराम से कर लेंगे। हम बोल दिए ना कि ऑक्सीजन के लिए एगो बॉन्ड दीजिएगा, समझ गए ना, ऑक्सीजन के लिए एगो बॉन्ड दीजिएगा, सॉरी ऑक्सीजन के लिए नहीं, हाइड्रोजन के लिए एगो बॉन्ड दीजिएगा और ऑक्सीजन के लिए दो गो बॉन्ड। तो यहाँ देखिए हाइड्रोजन एगो बॉन्ड से जुड़ गया, यहाँ ऑक्सीजन हमनी के दो गो बॉन्ड से जुड़ गया। तो बस इतना तो याद रखना है कि हाइड्रोजन एगो बॉन्ड से जुड़ेगा और ऑक्सीजन दो गो बॉन्ड से जुड़ेगा, बस कहानी खत्म हो गया। इतने में आप लोग आराम से कर देंगे। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग इसको लिख लिए होंगे और आप लोग एग्जाम में भी इसको गर्दा मचा देंगे, आ, आ जाएगा तो। अब चलिए आगे आते हैं, अगला सवाल आप लोग देखेंगे प्यारे दोस्त, यो सवाल बहुत खतरनाक लेवल का है, ठीक है ना। चलिए ध्यान से आप लोग पढ़ेंगे सवाल क्या है मेरे प्यारे दोस्त, ये भी सवाल बहुत ज़्यादा स्पेशल है, देखिए ध्यान से। बोला गया है कि ग्लूकोज के जलीय घोल का वाष्प दाब, ठीक है ना, ग्लूकोज के जलीय घोल का जो वाष्प दाब होता है वह पानी के वाष्प दाब से कम क्यों होता है, ठीक है ना। अब वाष्प दाब कम ज़्यादा का मतलब क्या होता है ध्यान से समझिए, ठीक है ना। अब देखिए वाष्प दाब कहने का मतलब है ना कि मान लीजिए कि ऊपर से गर्मी हाई लेवल का है, क्या है, गर्मी हाई लेवल का है, तो गर्मी हाई लेवल का है, नीचे हम नीचे हम बाल्टी में मान लीजिए कि पानी रखे हैं, ऊपर से गर्मी पूरा एकदम लाइट एकदम पूरा समझिए गर्मी मतलब है जून जुलाई वाला, ठीक है ना, जून जुलाई वाला गर्मी है, पूरा ऊपर से लाइट तेज है, तो मतलब बाल्टी के ऊपरी सतह से जितना पानी अधिक मात्रा में निकलेगा तो उसका वाष्प दाब ज़्यादा होगा, ठीक है ना। लेकिन अब आप लोग समझिए मेरे प्यारे दोस्त कि शुद्ध पानी रहेगा, शुद्ध पानी मतलब खाली आप लोग बाल्टी में पानी रखे हैं, आप लोग खुद प्रैक्टिकल समझिएगा कि आप लोग बाल्टी में पानी भर कर रखे हैं, ऊपर से लाइट एकदम धूप कड़कड़ा के एकदम उगल है, ठीक है। तो बताइए तो पानी सबसे ज़्यादा बाल्टी में से उड़ेगा? कहेगा जी सर उड़ेगा। लेकिन हम उसी पानी में, ठीक है ना, हम ला के पाँच किलो चीनी डाल देंगे। क्या करेंगे? पाँच किलो चीनी डाल देंगे। क्या पानी जितना पहले उड़ा था एक घंटा में, उतना एक घंटा में भी उड़ पाएगा? नहीं उड़ेगा। काहे नहीं उड़ेगा? क्योंकि ओकरा में चीनी के कण शामिल हो गए हैं, ठीक है ना। क्या हो गए हैं? चीनी के कण शामिल हो गए हैं। क्योंकि देखिए पहले पानी शुद्ध था तो सतह के ऊपरी सतह पर प्योर पानी था, एकदम प्योर पानी था। लेकिन ज्यों आप लोग ओकरा में चीनी मिला दिए हैं तो चीनी के जो मोटे मोटे कण है, चाहे चीनी के चीन जैसे भी कण है, वह पानी के ऊपरी सतह पे तो जरूर होंगे, होंगे ना। तो बताइए जो हम लोग का लाइट पड़ेगा तो वह उतने पानी को नहीं सोख पाएगा, समझ गए ना, उतने पानी को नहीं सोख पाएगा, बहुत कम पानी को सोख पाएगा। तो इसीलिए उसका वाष्प दाब क्या हो गया? कम हो गया। बस यही आप लोग का लिखा हुआ है कि ग्लूकोज के जलीय घोल में, यानी ग्लूकोज को क्या करेंगे हम लोग, जल में मिला देंगे, ठीक है ना। ग्लूकोज को क्या करेंगे? जल में मिला देंगे। तो जल में मिला देंगे तो इसके जो कण है वह पानी के ऊपरी सतह पर आ जाएंगे, जिससे पानी अधिक मात्रा में वाष्प के रूप में नहीं बदलेगा। पानी क्या होगा? पानी अधिक मात्रा में वाष्प नहीं बदलेगा, बदलेगा वाष्प में। वाष्प में ऐसा नहीं है ना कि हम ग्लूकोज मिला देंगे ना तो पनिया उड़बे ना करी, ऐसा नहीं होता। पनिया उड़ी, पनिया वाष्प में बदलेगा बट बहुत कम, ठीक है ना, मतलब कुछ कम, मतलब बदले। मान लीजिए कि एक घंटा में एक लीटर पानी उड़ा था शुद्ध है, तो जब ग्लूकोज मिला देंगे ना तो हो सकेगा कि 500 600 मतलब इतने जाएगा, पूरा 1000 नहीं जाएगा, ठीक है ना। तो इतना हमने के नहीं जाएगा। तो ग्लूकोज के जलीय घोल का जो वाष्प दाब होता है ना, वो पानी के वाष्प दाब से क्या होता है? कम क्यों होता है? मालूम चल गया, क्योंकि जब ग्लूकोज को पानी में मिला देंगे ना तो ग्लूकोज के कण क्या होंगे? पानी के ऊपरी सतह पर हम लोग के आ जाएंगे, जिससे पानी अधिक मात्रा में वाष्प में नहीं बदल पाएगा, जिससे ग्लूकोज के जलीय विलयन का शुद्ध पानी की अपेक्षा इसका वाष्प दाब कम हो जाता है। और यही तो परिभाषा आप लोगों को लिखा हुआ है, पूरा आप लोग पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। यही सिंपल परिभाषा आप लोगों को यहाँ पर लिखा हुआ है, कुछ ना ज़्यादा कम लिखा हुआ है, सब कुछ यही लिखा हुआ है, आप लोगों को समझा दिए हैं, ठीक है ना। इसीलिए हम पहले समझा देते हैं आप लोगों को, ठीक है ना, कि आप लोग आराम से इसको परिभाषा को समझ सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं। अगला सवाल आता है खाद्य संरक्षक। अब देखिए, अब इसका परिभाषा हम नहीं पढ़ेंगे, अब इसको हम अपने भाषा में समझाते हैं। खाद्य संरक्षक, जैसे मान लीजिए कि आप लोग आम का अचार लगाते हैं, नींबू का अचार लगाते हैं, ओकरा क्या क्या अचार लगता है, नींबू का, आंवला का, आंवला का अचार लगता है। तो अचार लगता है तो आप लोग क्या करते हैं, ओकरा में तेल डालते हैं। काहे के लिए तेल डालते हैं? तेल इसलिए डालते हैं कि वह ज़्यादा से ज़्यादा देर तक क्या करे, वह सूक्ष्म बैक्टीरिया जो एंजाइम जीवाणु ये सब बैक्टीरिया होते हैं, इस सब, इस सब से बचा कर रखे। यही ना होता है, मतलब जो हम लोग अपने खाने की वस्तुओं को, ठीक है ना, कुछ ऐसे पदार्थ वगैरह मिला देते हैं जो कि क्या करता है कि लंबे समय तक बैक्टीरिया से, जीवाणु से बचा कर रखता है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, खाद्य परिरक्षक। यानी मनुष्य के खाने वाला, चाहे किसी भी चीज़ के खाने वाला जो हमारे लिए लाभदायक है, तो उसको रक्षा करने के लिए जो चीज़ होता है उसको ही खाद्य परिरक्षक कहते हैं। जैसे अचार में क्या करते हैं हम लोग, अचार में अधिक से अधिक तेल डालते हैं, डाल कर रखते हैं ना। तेल काहे के लिए डालते हैं? ताकि आम में भुअरी ना लगे, आम में जो होता है बैक्टीरिया ना लगे और हमारे लिए खाने के लायक रखे। तो तेल क्या होता है? तेल हमारा खाद्य परिरक्षक होता है, समझ गए ना। तो हम लोग कुछ ऐसे पदार्थ का यूज करते हैं जिससे हमारा जो खाने वाला पदार्थ होता है वह जीवाणुओं के संपर्क में नहीं आ पाता है, वह बचाए रखता है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, खाद्य परिरक्षक बोलते हैं। तो लोग एकदम आराम से सिंपल भाषा में समझ में आ गई बुझा गई ना कि खाद्य परिरक्षक किसे कहते हैं। अब देखा जाए, सब वही लिखा हुआ है कि वैसा रासायनिक पदार्थ जो भोजन को एंजाइम बैक्टीरिया से मुक्त कर मनुष्य के खाने योग्य रखता है, उसे क्या कहते हैं, खाद्य संरक्षक कहते हैं। जैसे आप लोग देख सकते हैं कि सोडियम बेंजोइट हो गया, एस्कॉर्बिक अम्ल हो गया, इसका लवण हो गया, ये सब सारी चीज़ आप लोग को देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। तो देखिए कोई भी चीज़ आप लोग अपने सिंपल भाषा में याद रखेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, एग्जाम में आप लोग आराम से लिख देंगे, ठीक है ना। तो खाद्य परिरक्षक मतलब क्या कि मनुष्य के खाने वाला चीज़, ठीक है ना, मतलब जो रहता है तो वैसा रासायनिक पदार्थ जो खाद्य पदार्थों को संरक्षा करता है, सुरक्षा प्रदान करता है, उसे खाद्य परिरक्षक कहते हैं। समझ गए। चलिए अब फिगर आप लोग देख लीजिए, आप लोग सामने फिगर भी ला दिए, ठीक है ना। तो आज के ज़माने में फिगर से जब आप लोग समझाते हैं ना तो ज़्यादा समझ में आएगा। तो आप लोग के सामने हम फिगर भी ला के रख दिए, देख सकते हैं, ठीक है ना। मान लीजिए कहीं तेल है, ठीक है ना, मान लीजिए अब एक में का का हो रहा है सब नाम देखना पड़ेगा, ठीक है ना। अब देखिए इनमें कोनो के तेल रहेगा, कोनो में कुछ ऐसा रासायनिक पदार्थ रहेगा, इसमें मिला देंगे किसी पदार्थ में तो हमनी के क्या होगा बाबू, तो हमनी के खाद्य जो हो पदार्थ होते हैं, जो हमारे खाने वाले पदार्थ होते हैं, उसमें छोटे छोटे जीवाणु बैक्टीरिया ये सब नहीं लगते हैं, ठीक है ना। तो कुछ इसी प्रकार के तेल होते हैं ना, इसी पर तेल होगा, रासायनिक कुछ पदार्थ होगा, ठीक है ना, कुछ दवाई होगा। जैसे गेहूँ होता है, गेहूँ में हम लोग क्या डालते हैं, कुछ गोली डाल देते हैं, जैसे गेहूँ में कीड़ा मकोड़ा नहीं लगता है, तो हमारे क्या किया, खाद्य परिरक्षक जो पदार्थ है उसको बचा दिया जीवाणु से। तो वैसे रासायनिक पदार्थ जो हमारे उपयोग में है, जो हमारे खाने वाले हैं, उसको सुरक्षा प्रदान करता है, तो वैसे पदार्थ को क्या कहते हैं, खाद्य परिरक्षक कहते हैं। आप लोग देख सकते हैं ऐसा के होता है, ठीक है बाबू।
समझ गए होंगे। आगे चलते हैं। अब भर्जन क्या है? अब देखिए भर्जन क्या है। अब मान लीजिए कि आप लोग वायु की उपस्थिति में, समझ गए ना, वायु की उपस्थिति में आप लोग कोनो के मार रहे हैं, <laughs> ठीक है ना, तो वह भर्जन कहला कहलाएगा। आ कोनो के निर्वात में मार रहे हैं ना तो वो कहलाएगा निस्तापन। समझ गए, बस इतना समझिए। भर्जन क्या होता है कि वायु के उपस्थिति में, यानी अयस्क को, ठीक है ना, अयस्क को वायु की उपस्थिति में उसके गलनांक से कम ताप पर गर्म करने और ऑक्साइड में परिवर्तन करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, भर्जन कहते हैं। तो मेन भर्जन का काम जानते हैं क्या होता है कि कोनो भी जो अयस्क है तो अयस्क को वायु के उपस्थिति में गर्म करेंगे तो वो कहलाएगा भर्जन, और वायु के अनुपस्थिति में यानी निर्वात में गर्म करेंगे तो वह कहलाएगा निस्तापन। याद हो गया। यहाँ तो सवाल भर्जन का ही था, बट आप लोगों को निस्तापन भी हम बता दिए क्या होता है, पूरा कंप्लीट हो गया है, आप लोग समझ गए होंगे कि भर्जन क्या होता है। यानी ई भाई साहब यानी अयस्क को हम लोग हवा में गर्म करेंगे, ठीक है ना, हवा में गर्म करेंगे तो यह कहलाएगा भर्जन, और निर्वात में गर्म करेंगे तो यह कहलाएगा निस्तापन। बस सिंपल परिभाषा है। चलिए आगे चलते हैं बाबू, आप लोग समझ गए होंगे। यहाँ लिख दिए हैं, देख लीजिए कि अयस्क को वायु की अनुप-, अनुपस्थिति में गर्म करके ऑक्साइड में परिवर्तित करने, प-, परिवर्तित करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, निस्तापन कहते हैं, ठीक है ना। तो वहाँ सवाल भर्जन का ही था, बट हम जब क्वेश्चन का टाइप कर रहे थे तो सोचे कि आप लोग को निस्तापन भी दे दिया जाए, समझ गए ना, आप लोग को निस्तापन भी दे दिया जाए ताकि आप लोग एक साथ ही दोनों को खत्म कर लीजिए। अब आगे चलिए, अब क्वेश्चन नंबर सात है। सात आप लोग देखिएगा बाबू क्या है कि एंजाइम उत्प्रेरण क्या है, उदाहरण के साथ समझाइए। अब एंजाइम उत्प्रेरण क्या है, जैसे आप लोग देखिए, आप लोग झगड़ा देखते हैं, मान लीजिए कि दो गो भाई रहता है, चाहे दो गो दोस्ते रहता है, दो गो दोस्ते समझ लेते हैं, दो गो दोस्त के बीच में मान लीजिए कोनो एगो झगड़ा लगा दी, चाहे कोनो लगा दिया, तो बताइए जब झगड़ा होगा तो जो झगड़ा लगाया है क्या वो कभी झगड़ा में भाग लेगा? नहीं लेगा। झगड़ा लगा के आग लगा के चल जाएगा, बाकी ये दोनों अपने में टकराएगा। जैसे कहने का मतलब है कि मान लीजिए कि बेचारा है एगो दोस्त है, ठीक है, बताते हैं, और यहाँ भी एगो ई क्या है, ई दोस्त है, ठीक है ना, ये दोनों के बीच बहुत मित्रता है, दोनों क्या है, दोस्त है। एगो मान लीजिए कि कुछ आया, ठीक है ना, एगो मान लीजिए कि लड़की आई, ठीक है ना, एकरा भी दोनों के बीच में क्या करी, आग लगा दी, बोल दी कि तुम्हारे बारे में ऐसा बोला है, तुम्हारे बारे में वैसा बोला है, ऐसा सोचता है, ठीक है ना, मतलब आके इनके बीच में क्या करी, आग लगा दी। तो बताइए अब जब इन दोनों के बीच में फाइटा फाइटी होगा, झगड़ा होगा, मार झगड़ा होगा, ये तो चुपचाप निकल जाएगी, ये चुपचाप क्या करेगी, निकल जाएगी। लड़ाई किन के बीच होगा, ये दोनों के बीच, ठीक है ना। तो उत्प्रेरण क्या करता है, यही करता है, ठीक है ना, सिर्फ क्या करेगा, आग को भड़का देगा, बट खुद रिएक्शन में भाग नहीं लेगा, वह खुद ससुरा पलायन हो जाएगा, आग लगा के चल जाएगा, ठीक है ना। मतलब खाली थोड़ा सा क्या करेगा, उनको आग, उनके बीच आग लगा देगा, बाकी वो खुद अपना काम कर लेंगे, समझ गए ना। बाकी वो क्या करेंगे, खुद अपना काम कर लेंगे। तो यह सिर्फ उत्प्रेरण क्या करता है, आग लगाने का काम करता है, ठीक है ना। एकदम क्या करेगा, आग लगाने का काम करता है, बट खुद रिएक्शन में भाग नहीं लेता है, समझ गए ना। खुद क्या करेगा, खुद रिएक्शन में भाग नहीं लेता है। जैसे हम समझिए अमेरिका होता है, ठीक है ना। अब मान लीजिए कोनो दो गो देश के बीच झगड़ा होगा नू, तो अमेरिका क्या करेगा कि ओकरा के बम बारूद दे देगा, कुछ करेगा, मतलब ये सब दे देगा, बट खुद क्या करेगा, खुद लड़ाई में पर्सनली नहीं जाएगा। क्या करेगा, खाली उनके बीच में क्या करेगा, सब कुछ कोनो को बम दे देगा, कोनो को हथियार दे देगा, ताकि अपने में लड़ कट के मरो। अब आ, खुद क्या करेगा, खुद आराम करेगा, समझ गए ना। तो उत्प्रेरण का काम यही होता है, बट बस क्या करेगा कि उन दोनों के बीच में जो रिएक्शन हो रहा है उस रिएक्शन की दर को बढ़ा देगा, बट खुद भाग नहीं लेगा, खुद साइड हट जाएगा, ठीक है ना। तो उसको क्या बोलते हैं, उत्प्रेरण। तो यह सर्च लिखा हुआ है, देखिए का कि एंजाइम एक प्रोटीन है, एक नंबरिया के लिए खतरा है, ठीक है ना। एक नंबरिया के लिए खतरा है कि एंजाइम क्या है, एक प्रोटीन है। अब आगे पढ़ते हैं, अब आगे सारा चीज लिखा हुआ है कि जो रासायनिक प्रतिक्रिया की दर को बढ़ाता है या उत्प्रेरित कर देता है, या तो बढ़ा देगा या तो समझिए कि पितपिता देगा। आप लोग कहते हैं ना कि हमारा के पितपिता दिले बा एकदम, मतलब अंदर से, मतलब हम सिर्फ कंट्रोल किए हैं बट समझिए कि पूरा हमारा कि पितपिता दिले बा, तो वह उत्प्रेरित मतलब कि आप लोग को एकदम समझिए खिस अब एकदम चरम सीमा पे है, कभी कभी भी आप लोगों का खिस निकल सकता है। तो उत्प्रे-, उत्प्रेरित का मतलब होता है एकदम आप लोगों को एकदम प्रेरित कर दिया है, ठीक है ना। तो आप लोगों को या तो रासायनिक अभिक्रिया की दर को बढ़ा देगा या तो उत्प्रेरित कर देगा, पर अभिक्रिया में ससुराई भाग नहीं लेगा, भाग नहीं लेता है, उसे क्या कहते हैं, रस, एंजाइम उत्प्रेरण या रासायनिक उत्प्रेरण, सब वही है, ठीक है ना। मेन उत्प्रेरण का काम यही है, ठीक है ना। अब चलिए उदाहरण में क्या लिखा है कि हाइड्रोजन और एथीन की अभिक्रिया को तेज करने के लिए निकेल धातु का उपयोग उत्प्रेरक की तरह होता है और एथेन बनता है। आप लोग देख सकते हैं कि हमनी के हाइड्रोजन और एथीन के बीच में क्या करेगा, हाइड्रोजन और एथीन के बीच में है निकेल धातु, ठीक है ना, निकेल धातु क्या करेगा, आएगा, इन दोनों के बीच में आग लगा देगा और खुद साइड हो जाएगा। और हाइड्रोजन और एथीन के बीच में आग लगा के जाएगा तो हमने के क्या बन जाएगा, इथेन बन जाएगा, ठीक है ना, क्या बनेगा, इथेन बन जाएगा। और हम लोग का ये निकेल भाई क्या हो जाएगा, साइड हो जाएगा। तो उत्प्रेरण का काम होता है आग लगा के खुद साइड हो जाए, हो जाएगा, समझ गए ना। तो चलिए ये हो गया सात नंबर बाबू। आगे चलते हैं आठ नंबर सवाल, और आप लोग सारा चीज वही लिखा हुआ है, देख रहे हैं ना, enzyme are protein that increase और catalyse the rate of chemical reaction. Chemical reaction के रेट को क्या करेगा, इंक्रीज कर देगा, बट डज नॉट पार्टिसिपेट, ठीक है ना, खुद क्या करेगा, खुद पार्टिसिपेट नहीं करता है क्या में, रिएक्शन में। सोचिए कितना खतरनाक होता है। चलिए अब 8 नंबर जो सवाल है बाबू लोग ना, ये एग्जाम के दृष्टिकोण के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको नोट करेंगे, समझ गए ना। क्वेश्चन नंबर जो 8 है वह आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत बहुत मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है, आप लोग इसको लिख ही लेंगे या आप लोग pdf जब देंगे तो वहां से भी आप लोग कंप्लीट कर सकते हैं। चलिए 8 नंबर सवाल क्या है, ध्यान से देखिएगा कि एनिलीन फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया नहीं करता है, कारण दीजिए काहे नहीं करता है, ठीक है ना। मतलब जो जवन हमनी के एनिलीन होता है, क्या होता है, जवन हमनी के एनिलीन होता है वह फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया नहीं करता है, काहे नहीं करता है, ठीक है ना, काहे नहीं करता है, तो इसका कारण आप लोगों को बताना है, जो कारण यहाँ लिखे हैं, ध्यान से पढ़ लेते हैं, काहे। देखिए कि नाइट्रोजन परमाणु पर इलेक्ट्रॉन की कमी होने के कारण यह बेंजीन विलय को पुनः अभिक्रिया के लिए निष्क्रिय बना देता है एवं एनिलीन फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया प्रदर्शित नहीं करता है। यानी इसका मतलब यह है कि नाइट्रोजन पे हमारी के परमाणु, नाइट्रोजन परमाणु पे क्या होता है, इलेक्ट्रॉन का कमी होता है, समझ गए ना। मतलब हमनी के फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया नहीं दिखाता है, इसका मेन रीजन क्या हो गया कि नाइट्रोजन परमाणु पे इलेक्ट्रॉन का कमी होता है, और इसे इलेक्ट्रॉन के कमी होने के कारण यह बेंजीन विलय को पुनः अभिक्रिया के लिए क्या करता है, निष्क्रिय बना देता है, मतलब बेंजीन बनाइबे नहीं करता है, ठीक है ना। मतलब कहने का मतलब कि बेंजीन को पुनः अभिक्रिया के लिए मतलब बेंजीन तैयार है रिएक्शन करने के लिए, अब क्या करेगा, निष्क्रिय कर देगा, क्या करेगा, निष्क्रिय कर देगा। तो किस वजह से, तो नाइट्रोजन परमाणु पर इलेक्ट्रॉन की कमी होने से यह क्या करता है, बेंजीन को निष्क्रिय बना देता है और एनिलीन फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया नहीं दर्शाता है, हम लोग का हो जाएगा, समझ गए ना। तो ये आप लोग का था। तो आगे चलते हैं बाबू, अगला सवाल देखते हैं, 9 नंबर, लेंथेनाइड संकुचन क्या है। ये भी सवाल आपके एग्जाम के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। बोलबे करते हैं कि जो एक वो सवाल आपके एग्जाम में आता है ना, एक वो सवाल आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एक वो सवाल चुन चुन के आता है, ये नहीं नहीं कौन से उठा लिए चलो करा देते हैं, नहीं, एक वो सवाल के पीछे जानते हैं क्या होता है, थोड़ा सा टाइम लगता है कि हाँ ये सवाल इंपॉर्टेंट ही रहेगा, यह आने का चांस बहुत ज़्यादा चांस है, तो इसीलिए सवाल लेकर आते हैं, ठीक है ना। तो ये सब सवाल जब एग्जाम में आएंगे तो उम्मीद है कि आप लोग बढ़िया से लिख देंगे, ठीक है ना। चलिए, तो लेंथेनाइड संकुचन क्या है बाबू, ध्यान से देखिएगा।
कि लैंथेनाइड में परमाणु परमाणु क्रमांक बढ़ने के साथ नाभिकीय आकर्षण तो बढ़ता है, ठीक है ना। यानी लैंथेनाइड में जब परमाणु क्रमांक बढ़ता है तो उसमें क्या होगा, आकर्षण बल भी, ठीक है ना, आकर्षण बल भी क्या होगा, हमनी के बढ़ जाएगा, लेकिन उससे संतुलन करने वाला परिरक्षण प्रभाव उतना नहीं बढ़ता है, ठीक है ना, जिससे उनके आकार में क्रमिक कमी आती है, ठीक है ना, आकार में थोड़ा मोड़ा क्या होता है, कमी आ जाता है और उनके परमाणु संकुचित होते हैं। संकुचित का मतलब क्या होता है, मान लीजिए कि आप लोग बताते हैं, मान लीजिए कि इतना बड़ा फुलौना है, फुलौना बता देते हैं, मान लीजिए कि आप लोगों को फुलौना इतना बड़ा आप लोग फुला दिए, ठीक है, तो फुलौना का साइज कितना हो गया, इतना हो गया। तो अब आप लोगों को हम थोड़ा सा हवा निकाल देंगे तो कितना हो जाएगा, इतना हो जाएगा। तो साइज का छोटा होना, ठीक है ना, साइज मान लीजिए इतना है और साइज का छोटा होना का, का, क्या कहलाता है, संकुचित कहलाता है, समझ गए ना। साइज का छोटा होना क्या कहलाता है, संकुचित कहलाता है, ठीक है ना। तो ये होता है संकुचित, मतलब उसका आकार कम हो रहा है, इसका मतलब क्या हो रहा है, वह संकुचित हो जाता है। इसे लैंथेनाइड संकुचन कहते हैं, ठीक है ना। यानी आकार का छोटा होना, यानी ऐसे तत्व, ठीक है ना, जिसका परमाणु क्रमांक तो बढ़ेगा, ठीक है ना, बट उसके आकार में, ठीक है ना, थोड़ा मोड़ा कमी आएगा, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, लैंथेनाइड संकुचन हम लोग बोलते हैं, ठीक है ना। अब ध्यान से देखिएगा कि लैंथेनाइड से पहले एवं लैंथेनाइड के बाद आने वाले तत्वों का आकार लगभग सेम सेम रहता है, ठीक है ना। कहने का मतलब कि लैंथेनाइड से जो पहले रहता है, लैंथेनाइड देखिए फिक्स है कि हमारा पाँच गो आठ गो होगा इतने होगा, लेकिन लैंथेनाइड से पहले जौन तत्व है और लैंथेनाइड के बाद जौन तत्व है ओकर आकार लगभग सेम रहेगा, लेकिन ई लैंथेनाइड संकु लैंथेनाइड में जौन तत्व आएगा ओकर आकार में कमी होता है, ठीक है ना। यानी परमाणु क्रमांक जैसे जैसे बढ़ेगा ओकर आकार में कमी होता है, और वह आकार में कमी होने के कारण ओकरा हम लोग लैंथेनाइड संकोचन तत्व कहते हैं। याद हो गया? कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग समझ गए होंगे, समझ गए ना। यानी लैंथेनाइड संकुचन क्या है कि मतलब एगो ऐसा फिक्स तत्व है जिस तत्व में परमाणु क्रमांक तो बढ़ेगा और उसका आकार क्या होगा, घटेगा, और आकार घटने की क्रिया को संकुचन बोलते हैं, और उस सारे प्रक्रिया को बोलते हैं लैंथेनाइड संकुचन। याद हो गया प्यारे दोस्त। आगे चलते हैं अगला सवाल, और आज के क्लास का लास्ट, ये आप लोगों का इंग्लिश में है, पढ़ सकते हैं कि in lanthanide nuclear attraction increase, मतलब अट्रैक्शन क्या होगा, बढ़ेगा विथ इंक्रीजिंग एटॉमिक नंबर, यानी एटॉमिक नंबर बढ़ने के साथ क्या होगा कि उनका अट्रैक्शन भी इंक्रीज करेगा, but the shielding effect that the balance, ठीक है ना, लेकिन जो उनका मतलब कि संतुलन होने का जो बैलेंस रहेगा, ठीक है ना, वह क्या रहेगा, वह धीरे धीरे कम होता जाता है, ठीक है ना। तो ये आप लोग का है। अब आज के क्लास का ये लास्ट सवाल है दस, और आप लोग का ये सवाल जो है बाबू लोग ना, मतलब जिस चैप्टर का है उस चैप्टर से एगो सवाल तो आना तय है, ठीक है ना। तो पहले के सवाल आप लोग के लाए हैं, आप लोग इसको करेंगे। देखिए क्या है, ध्यान से पढ़िएगा कि प्रथम कोटि की अभिक्रिया का वेग स्थिरांक 200 सेकंड इनवर्स है। तो इस अभिक्रिया का अर्धकाल यानी अर्ध आयु हमनी के बताना है, ठीक है ना। कितना मस्त सवाल है, कितना मस्त सवाल है, हम बता नहीं सकते हैं, एक्सप्लेन नहीं कर सकते हैं। देखिए तो हमनी के वेग स्थिरांक दिया है बाबू, एकरा मतलब का दिया गया आप लोग बता सकते हैं? कहेगा जी सर बता सकते हैं। हमनी के का दिया गया है प्यारे दोस्त, तो हमनी के के दिया गया, आप लोग, आप लोग जानते हैं ना हमनी के का दिया गया है, तो हमनी के यहाँ के दिया गया है, के का मान दिया गया है 200 सेकेंड इनवर्स दिया गया है ना। और हम लोग जानते हैं मेरे प्यारे दोस्त कि टी हाफ का मान होता है जीरो पॉइंट सिक्स नौ थ्री आ बाटा में के होता है, होता है ना। तो चलिए जीरो पॉइंट सिक्स नौ थ्री आ बाटा में के करना है, तो के का मान कितना हो जाएगा, 200 हो जाएगा, हो जाएगा ना। अब चलिए एकरा में क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, करते हैं डिवाइड। अब देखिए यहाँ से दशमलव हटाते हैं, तो दशमलव हटाएंगे तो नीचे कै गो जीरो आ जाएगा, तीन गो, ठीक है ना, तीन गो जीरो आ जाएगा। तो अब चलिए क्या होगा, भागा देते हैं, जीरो पॉइंट एक गो जीरो आ जाएगा तो चार गो होगा, बट ये अभी छः गो है, छः गो के लिए दो गो जीरो बिठाना पड़ेगा तो छः, छः हो जाएगा, तो दो तीन यानी छः, तीन बार में जाएगा और बचेगा फिर दो चौके आठ, चार बार में, मतलब लगभग इतना आएगा जीरो पॉइंट जीरो तीन चार हमने के आ जाएगा, ठीक है ना। हमने क्या आएगा जीरो पॉइंट जीरो जीरो तीन चार आ जाएगा और यही आप लोगों का राइट आंसर आ जाएगा। आगे वाला आप लोग मोबाइल से कर सकते हैं, लेकिन इतना कंफर्म है कि दो से तीन बार जाएगा, दो तीन यानी छः आएगा, फिर नौ होगा तो चार दूनी आठ जाएगा तो एक बचेगा, और एक बचेगा तो तेरह हो जाएगा, तो छः दूनी बारह आएगा, आगे भी छः आएगा, यो, यो लीजिए बता दिए, ठीक है ना, छः दूनी बारह होगा, आगे छः आएगा। तो ये आज के क्लास में हम लोग 10 गो सवाल को डिस्कस किए हैं Chemistry के, जो कि आप लोग के एग्जाम के लिए बहुत बहुत स्पेशल है। आप लोग इसको तैयार कर लेंगे, नोट कर लेंगे और आप लोग इस जाके ऐप में सारा pdf आप लोग ले सकते हैं। तो ऐप का लिंक कहाँ मिलेगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। और यदि आप लोग को वहाँ से दिक्कत होगा तो आप लोग क्या करेंगे, आप लोग इस नंबर पर संपर्क करके आराम से आप लोग pdf मतलब आप लोग को ऐप के बारे में बता दिया जाएगा कि आप लोगों को ऐप कैसे मिलेगा, ठीक है ना। बट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐप का लिंक डाले हैं, आप लोग जाकर ऐप इंस्टॉल करके वहां से आप लोग आराम से ले सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग को वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइएगा और नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं दूसरे क्लास में। जय हिंद।